हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपको तोरी के चिलके बनाना बताऊंगी यह मैंने तोरी के चिलके लिए हैं इनको मैंने कूकर में उबाल लिया था पानी ने डालना ऐसी उबालना है हलके से उबालने के बाद इसमें पानी बहुत होता है और इसको पेल में थोड़ा सा जीरा, लसन और मिर्च डाल के इसे सुनेरा होने तक भूनेंगे जब यह सुनेरा हो जाएगा तो इसमें हम तोरी के छिलके डाल देंगे तोरी के छिलके डालने के बाद इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च, नमक और हरी मिर्च डालेंगे पिसी लाल मिर्च आप डाल सकते हैं अगर आप थोड़ा से तीखा खाना पसंद करते हैं वरना हरी मिर्ची अच्छी लगती है इसमें बस अब ये रेड़ी है और इसे आप सर्व कर दीजी ये टेस्ट में अच्छी होती है, अच्छी लगती है और इसके पराटे भी बना सकते हैं भर के बहुत मज़ेदार लगता है यह तैंक यू फॉर वाचिंग